Hello everyone, good morning. Insurance law की क्लास में आज हम बात करेंगे assignment और transfer of marine insurance. It means marine insurance policy का Transfer या assignment, यानी कि उसका हस्तांकन किस तरह से किया जा सकता है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये बात आप ध्यान रखिए कि Marine Insurance का जो हस्तांकन किया जाएगा उस हस्तांकन को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे। फर्स्ट हम बात करेंगे गुड्स के बारे में, यानी कि माल से संबंधित अगर आपने माल से संबंधित पॉलिसी करवा रखी है तो उसका Transfer, उसका हस्तांकन कैसे किया जाएगा। दूसरा है कि शिप, जहाज़ जो है उसका अगर उसकी शिप की अगर आपने जहाज़ की पॉलिसी करवा रखी है तो उसका हस्तांकन कैसे किया जाएगा। Then first हम डिस्कस करेंगे माल बीमा पत्रों का हस्तांकन, यानी कि अगर गुड्स का जो समुद्री मार्ग से होकर जो माल जा रहा है उसका बीमा करवाया जाता है तो उस पॉलिसी का Transfer कैसे किया जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं माल बीमा पत्रों के हस्तांकन में कि बीमित को अपने माल बीमा पत्र का स्वतंत्रतापूर्वक हस्तांकन करने का अधिकार होता है। ठीक है, इंश्योर्ड जो होता है ईजीली इंडिपेंडेंटली अगर जो माल बीमा पत्र है उसका हस्तांकन कर सकता है तथा इसके लिए बीमाकर्ता की पूर्व अनुमति की उसको आवश्यकता नहीं होती। ध्यान रखिएगा, अगर समुद्री बीमा से संबंधित जो माल बीमा पत्र है यानी कि जो गुड्स की जो पॉलिसी है उस पॉलिसी का ईजिली Transfer किया जा सकता है without the consent of insurance company. यहाँ इंश्योरेंस कंपनी कंसेंट की ज़रूरत नहीं होती। बट इंपॉर्टेंट बात यह है कि समुद्री माल बीमा का हस्तांकन किसी भी व्यक्ति को तभी किया जा सकता है जबकि उस व्यक्ति का उस माल में उस माल में बीमा योग्य हित उत्पन्न हो गया हो। कहने का मतलब है आप ऐसे कैसे किसी माल को Transfer कर सकते हो, तभी तो आप माल को Transfer करोगे जब आपका खुद का ओनरशिप उसमें होगा। अगर आपकी खुद की ओनरशिप ही नहीं है तो आप माल दूसरों को कैसे Transfer कर सकते हो। तो कहने का मतलब है जब उसमें अगर आपका इंटरेस्ट होगा, इंश्योरेंस इंटरेस्ट जो हम पढ़कर आए थे ना लास्ट क्लासेस में, तो जब आपका इंश्योरेंस इंटरेस्ट उसमें होगा तभी आप उसको Transfer कर सकेंगे, अदरवाइज नहीं। आप किसी अन्य का माल तो Transfer नहीं कर सकते ना। क्लियर? तो पहले वो माल आपका खुद का हो, आपका स्वामित्व हो, आपका हित हो उसमें। दूसरी बात कि जब बीमित व्यक्ति को, जैसे फॉर एग्जांपल करके हम जैसे यहाँ समझाते हैं कि जब बीमित व्यक्ति को मान लीजिए ऋण लेने की ज़रूरत पड़ती है तो वह समुद्री माल को गिरवी रखकर ऋण प्राप्त कर सकता है। क्लियर? इसलिए वो ऋणदाता के पक्ष में माल के बीमा पत्र का हस्तांकन कर देता है क्योंकि उसको ऋण की ज़रूरत है। तो वो क्या करता है कि उसको गिरवी रख देता है, समुद्री माल को यहाँ पर वो गिरवी रख देता है। लेकिन देखिए यहाँ हम जैसे बात कर रहे हैं कि उसने अभी तक माल को क्या करा है, गिरवी रखा है, लेकिन कई बार कंडीशन हो जाती है कि माल को बेचना है, तो माल के विक्रय की दशा में बीमा पत्र का प्राय जनरली क्या किया जाता है कि ब्लैंक Transfer किया जाता है। कहने का मतलब है पॉलिसी में ट्रांसफरी का नाम नहीं लिखा जाता है, उसको खाली छोड़ दिया जाता है। इससे क्या होता है कि फ्यूचर में जितने भी Transfer होता है, जो भी असाइन होने वाले होते हैं वो ईजी हो जाते हैं कि जो भी व्यक्ति उसको प्राप्त करेगा वो उसको भर सकता है, क्षतिपूर्ति प्राप्त कर लेगा वो बीमा कंपनी से, ये होता है। तो ब्लैंक Transfer की दशा में हस्तांकित का नाम नहीं लिखा जाता, ट्रांसफरी का नाम उसमें नहीं होता, वरन जो हस्तांकन करता होता है बीमा पत्र की पीठ पर केवल अपने हस्ताक्षर कर देता है। ठीक है, इसका प्रभाव इसका प्रभाव क्या होता है कि वह वाहक हस्तांकन हो जाता है कि भैया वो अब जिसके पास ही जाए, पास भी जाएगा लास्ट में वो व्यक्ति उस पर अपने साइन करके जो जो भी उस माल का स्वामी होगा वो क्या करेगा, माल की क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार उसको मिल जाएगा। क्लियर हो गई बात।
दूसरी बात यह ध्यान रखने की है कि माल के विक्रय से माल बीमा पत्र का स्वतः ही हस्तांकन नहीं होता है, बल बल्कि जब भी माल के स्वामित्व का हस्तांतरण होता है बीमित को बीमा पत्र का विधिवत हस्तांकन करना होता है। लेकिन किंतु मान लीजिए यदि यह संभव ना हो तो माल के विक्रय के समय बीमा पत्र के ट्रांसफ़र का अनुबंध भी किया जा सकता है। अब जब माल आप जिसको मान लो ए है वो अपना माल किसको दे रहा है, जैसे बी को दे रहा है, और बी को देते समय मान लीजिए वो ट्रांसफ़र के संबंध में कि assignment के संबंध में कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है, ताकि माल की क्षति होने पर बाद में बीमा पत्र का हस्तांकन किया जा सके। तो इस बात का उल्लेख हो जाना चाहिए, ठीक है ना। आपको अलग विशिष्ट तरीके से, यानी कि माल के विक्रय से, विक्रय से ऐसा नहीं कि आपने माल को बेच दिया और बेचते ही वो पॉलिसी का भी ट्रांसफ़र हो गया, ऐसा नहीं होता। पॉलिसी का ट्रांसफ़र करने के लिए अलग से जो प्रोसीजर दे रखा है उसको अपनाना ही होगा। या फिर संभव नहीं हो मान लीजिए तो आप माल को जो बेचो उस समय ही आप अनुबंध कर लो उसके हस्तांकन का। क्लियर। दूसरा हम तरीका देखते हैं कि जहाजी बीमा पत्रों का हस्तांकन कैसे होता है। कि जहाज़ का आपने मरीन पॉलिसी आपने ले रखी है तो उसके उसको कैसे असाइन करोगे, कैसे ट्रांसफ़र करोगे। तो जहाजी बीमा पत्र के हस्तांकन के लिए बीमाकर्ता की अनुमति लेनी आवश्यक होती है। ये बात आप दोनों में डिफरेंस हो गया ना हमारे पास में कि जब हम माल माल बीमा पत्र का ले रहे थे तो अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जब हम जहाज़ बीमा पत्र का हस्तांकन कर रहे हैं तो वहाँ पर बीमाकर्ता की अनुमति लेने की ज़रूरत होती है। क्लियर हो गई बात, दोनों में डिफरेंस समझ में आ गई। दूसरा इसका रीज़न क्या है, देखिए इसका रीज़न ये है कि जहाज़ का बीमा करने या न करने का निर्णय जहाज़ के मालिक व प्रबंधकों की प्रतिष्ठा व योग्यता के आधार पर डिपेंड करता है। इंश्योरेंस कंपनी शिप का इंश्योरेंस करे या नहीं करे, वो इंश्योरेंस उस शिप के मालिक जो होंगे उनकी गुडविल क्या है, उनकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, उसके आधार पर डिसाइड करती है इंश्योरेंस कंपनी। तो जहाज़, अब मान लीजिए एक जहाज़ है, दूसरे को ट्रांसफ़र हो गया, दूसरे वाले की जाने क्या गुडविल है, फाइनेंशियल पोजीशन उसकी ठीक नहीं होगी तो इंश्योरेंस कंपनी को पैसा कैसे मिलेगा। तो कहने का मतलब है इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि इंश्योरेंस कंपनी की कंसेंट ली जाए। क्लियर। इसलिए जहाज़ के विक्रय की दशा में जहाज़ के स्वामी व प्रबंधक दोनों ही बदल जाते हैं। देखिए जैसे कि इससे जोखिम की मात्रा में भी परिवर्तन हो जाता है, क्योंकि भैया ओनरशिप ओनरशिप जब चेंज हो जाती है तो अब जो ओनर बना है उसकी गुडविल या उसकी फाइनेंशियल पोजीशन तो पता होनी चाहिए ना। इसलिए जहाजी बीमा पत्र के हस्तांकन के पूर्व अनुमति की आवश्यकता कंपलसरी, अनुमति जरूरी है, कंपलसरी है इस कंसेंट लेना। अभी जो अगर हम बात करें तो प्रचलित जो कानून है उसके अनुसार जब किसी जहाज के स्वामित्व प्रबंध में कोई परिवर्तन होता है, जहाज के जो स्वामित्व है, ओनरशिप है, उसके मैनेजमेंट में जब कोई चेंज होता है तो उसका बीमा पत्र भी रद्द हो जाता है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, उसका स्वामित्व। इसलिए बीमाकर्ता को बीमा पत्र की बकाया अवधि का प्रीमियम लौटाना पड़ता है, लौटाना होगा उसको, भाई इंश्योरेंस कंपनी होगी उसको लौटाना पड़ेगा। लेकिन इन सभी झंझटों से बचने के लिए देखिए क्या किया जाता है कि बीमा कर्ता की यानी इंश्योरेंस कंपनी की सहमति ले लेनी चाहिए ताकि बाद में ईजिली बीमा पत्र का हस्तांकन किया जा सके।
ठीक है ना। इसके लिए बीमाकर्ता को अपनी सहमति बीमा पत्र पर हस्तांकन विलेख लिखकर देनी होती है। अब इंश्योरेंस कंपनी कैसे देगी अपनी कंसेंट? पॉलिसी पर जो है वो एक Assignment डीड लिख कर देगी कि हम Assignment को उसको एक्सेप्ट करते हैं। हस्तांकन तभी वैध माना जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आज की क्लास में हमने क्या देखा कि दोनों ही तरीके से माल बीमा पत्र का और जहाजी बीमा पत्र का हस्तांकन कैसे किया जाएगा समुद्री बीमा की दशा में, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you all of you.